हाय, इस वीडियो में हम जानेंगे Chandrayaan 3 Moon mission के बारे में। साथ ही साथ हम Chandrayaan 1 और Chandrayaan 2 जो Moon mission हुए उनके बारे में भी हम डिटेल में इस वीडियो के अंदर में जानेंगे। साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि ये जो लॉन्च व्हीकल है मार्क थ्री, इसके वर्किंग के बारे में जानेंगे। साथ ही ये लैडर क्या होता है और उसके अंदर जो रोरर होता है वो भी किस तरह से काम करता है, ये हम इस वीडियो के अंदर में जानेंगे। ये है सतीश धवन, ठीक है, space centre at Sriharikota Andhra Pradesh के अंदर में है ये। अब देखो ये किस तरह से बना होता है लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री। सबसे ऊपर में होता है ये पेलोड, जिसके अंदर में Chandrayaan 3 का स्पेसक्राफ्ट होता है। इसका मतलब यहाँ पे क्या होता है, इसके अंदर में लैडर होता है और रोरर होता है, लैडर के अंदर में रोरर होता है। उसके बाद इसमें देखिए ये होता है एस टू हंड्रेड और ये ये जो एस टू हंड्रेड होता है ये होता है बूस्टर। जब इसको लॉन्च व्हीकल को जो स्टार्ट किया जाता है उसके बाद जो इसको बूस्ट करता है, जो इग्निशन प्रोवाइड करता है, वो होता है एस टू हंड्रेड स्टार्टिंग में। उसके बाद ये जैसे एस टू हंड्रेड सेपरेट हो जाता है, ये दोनों सेपरेट हो जाते हैं। उसके बाद जो एल वन वन जीरो ये काम आता है। फिर इसके बाद जैसे L one one zero separate हो जाता है, फिर सी ट्वेंटी फाइव इस पेलोड को आगे ले जाता है, ठीक है। इस तरह से ये पेलोड जो है जिसके अंदर में मेनली Chandrayaan 3 का स्पेसक्राफ्ट होता है, इसका मतलब इसी में लैडर और रोरर होता है, इसको मून पे ले लिए लेके जाया जाता है, ठीक है। अब देखो ये किस तरह से काम करता है। सबसे पहले जैसे इग्निशन कौन प्रोवाइड करता है, एस टू हंड्रेड प्रोवाइड करता है। फिर आगे जाके लगभग सिक्सटी टू किलोमीटर के बाद क्या होता है, ये सेपरेट हो जाता है एस टू हंड्रेड। उसके बाद काम आता है एल वन वन जीरो, फिर ये भी एल वन वन जीरो जो है ये सेपरेट हो जाता है वन सेवेंटी फाइव किलोमीटर के बाद। ये देखिए L one one zero separate हो जाता है यहाँ पे। उसके बाद जो पेलोड को आगे ले जाता है that is C twenty five, और सी सी ट्वेंटी फाइव भी आगे जाके सैटेलाइट को सेपरेट कर देता है, ठीक है, वन सेवेंटी नाइन किलोमीटर के बाद में। अब देखो ये है मेनली पेलोड और इसी में होता है लैडर और रोरर। अब देखते हैं हम ये काम कैसे करता है। ये है रोरर, ठीक है, ये रोरर और दिस इज अ लैडर, इसी के अंदर में ये होता है, ठीक है। ये जो रोरर होता है ये इसी के अंदर में होता है। जब जब ये जो लैडर है इसको आ, इसको जब मून के मून मून के सरफेस पे इसको लैंड किया जाता है तो इसी में से ये निकल जाता है। तो ये क्या काम करता है मेनली, ये इसी के अंदर में कैमरा होता है और सेंसर होता है इसी के अंदर में, रोरर के अंदर में, और ये डाटा कलेक्ट करके ये किसको देता है, इस लैडर को देता है। और ये जो लैडर होता है ये इस बड़े एंटीना को देता है और ये इसी एंटीना को बोला जाता है इंडियन डीप स्पेस नेटवर्क बोला जाता है, ठीक है। तो ये होता है अर्थ के ऊपर में मेनली जो स्पेस सेंटर होता है वहाँ पे ये होता है ये, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये जो मून के सरफेस से जो डाटा कलेक्ट होता है ये धरती पे किस तरह से आता है, पहले ये कलेक्ट करता है डाटा, इसमें सेंसर और कैमरे होते हैं, ये डाटा देता है इस लैडर को देता है, और ये ये जो डाटा है, ठीक है, ये पास करता है इस इंडियन डीप स्पेस नेटवर्क को पास करता है। तो इस तरह से हमें धरती पे डाटा मिलता है स्पेस का, ठीक है।
अब देखो हम Chandrayaan 1, Chandrayaan 2 और Chandrayaan 3 तीनों मिशन को हम डिटेल में जानेंगे। देखिए Chandrayaan 1 जो है ये 22 अक्टूबर 2008 को लॉन्च किया गया था सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश के अंदर से। और हम इंडिया, मतलब इंडिया क्या है, ये फोर्थ नेशन था जो चाँद पे गया हुआ था। इसके पहले यूएस, यूरोपियन यूनियन और रशिया गया था, ठीक है। जब ये Chandrayaan 1 सक्सेसफुल हुआ था तो हमें वाटर और अलग-अलग एलिमेंट, मिनरल्स और आइस के बारे में पता चल गया था, ठीक है। जो चा-, चाँद के ऊपर में वाटर है, उसके बाद एलिमेंट, मिनरल, आइस, इन सब के बारे में हमें स्टडी करने को मिला था। अब जब एक साल के बाद मतलब 2009 में जैसे हमारा कॉन्टैक्ट छूट जाता है तो हम Chandrayaan 2 के तैयारी में लग जाते हैं। और ये जो मिशन है हम, हम लॉन्च करते हैं 22 जुलाई 2019 को, लेकिन ये क्या हो जाता है हमारा फेल हो जाता है। वैसे ये लॉन्च किए थे हमने श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से, और इसके साथ में मतलब ये जो Chandrayaan 1 में है इसमें हमने ऑर्बिटर भेजे थे, ये है मेनली ऑर्बिटर। लैडर मैंने दिखा दिया और रोवर भी मैंने दिखा दिया था। जैसे ये जो लैडर है ये जैसे Moon पे जैसे अपने शेड्यूल टाइम पे लैंड करने वाला होता है उसी समय ये जो लैडर जिसका नाम था विक्रम, ये क्या हो जाता है, क्रैश हो जाता है। तो ये जो हमारा पहला, ये अगर ये हम हमारा सक्सेसफुल हो जाता है, ये जो Chandrayaan 2 अगर हमारा मिशन जो है ये सक्सेसफुल हो जाता है, क्योंकि इसमें हमने मेनली साउथ पोल, जो Moon का जो साउथ पोल है वहाँ पे हमें लैंड कर, लैंड करना था, ठीक है। लेकिन ये क्या हो गया था, ये क्रैश हो गया था। तो ये हमारा जो मिशन था ये वर्ल्ड का पहला मिशन था जो Moon के साउथ पोल पे लैंड करने वाला था, ठीक है। अगर ये सक्सेसफुल हो जाता तो जो ग्लोबल कम्युनिटी है, ठीक है, स्पेस फेयरिंग नेशन की जो ग्लोबल कम्युनिटी है उसमें हम लीड कर लेते हैं। अब ये देखो ये है साउथ पोल Moon का। अब इसके बारे में जान लेते हैं। इसमें कई बिलियन सालों से लाइट नहीं आई है। ये वाइड है वन, फोर पॉइंट टू किलोमीटर और इसमें सिक्स, सिक्स हंड्रेड बिलियन किलोग्राम इतना आइस वाटर है, ठीक है। और ये हमें Chandrayaan 1 से पता चला, जो हमने Chandrayaan 1 मिशन भेजा था उससे हमें पता चला। इसमें टेम्परेचर है minus three hundred thirty four degree Fahrenheit, okay. और इसमें, इसमें जो है साउथ पोल में अलग-अलग मिनरल्स है, जैसे अमोनिया हो गया, मीथेन हो गया, सोडियम हो गया, मर्क्यूरी हो गया, सिल्वर हो गया, ठीक है। इस अलग-अलग मिनरल्स को ही हमें, इनकी मिनरल्स को ही हमें जानना है, स्टडी करना है। अब इसीलिए हमने Chandrayaan 3 mission को भेजा है। इसका थीम है इस Chandrayaan 3 का, मतलब अभी हमें लॉन्च करना है इस Chandrayaan 3 को। तो इसका जो थीम है वो है साइंस ऑफ द Moon, और ये मेनली किस लिए, ये हमें साउथ पोल जो है Moon का उसमें लैंड करना है। इसके ऑब्जेक्टिव है इस Chandrayaan 3 के कि हमें सॉफ्ट लैंडिंग करना है। जो लैडर है, जो मैंने लैडर दिखाया आपको, उससे उसको, उसको हमें सॉफ्ट लैंडिंग कराना है इस Moon के ऊपर में। साथ ही साथ जो रोवर है, ठीक है, जो हमें डाटा कलेक्ट करके देगा, जिसमें सेंसर और कैमरा होता है, वो क्या, उसकी कैपेबिलिटी चेक करना है हमें कि जैसे वो लैंड करता है तो उसके बाद ये लोटरिंग करता है, घूमता है और अलग-अलग डाटा को कलेक्ट करता है, तो उसकी कैपेबिलिटी को चेक करना होता है हमें, ठीक है। तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव है मेनली Chandrayaan 3 का ऑब्जेक्टिव है कि हमें जो लैडर है उसकी सॉफ्ट लैंडिंग कराना है। फिर उससे, फिर लैडर से क्या निकलेगा, ये रोवर निकलेगा। फिर रोवर की जो भी कैपेबिलिटी है मेनली उसकी होती है लोटरिंग कैपेबिलिटी, जो क्या करता है, घूमते हुए पूरे डाटा को कलेक्ट करता है, सेंस करता है, ठीक है।
उसके बाद जो भी केमिकल और नेचुरल एलिमेंट है वहाँ पे मून में, जैसे सॉइल हो गया, वाटर हो गया, उस उसको कलेक्ट करते हुए हमें क्या करना है, उनका डाटा कलेक्ट करते हुए हमें साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट करना है। ये हमारे Chandrayaan 3 के ऑब्जेक्टिव है। अब देखो जो हमारा Chandrayaan 2 था वो क्या हो गया था, फेल हो गया था 2019 में। अब हमने Chandrayaan 3 को लॉन्च करना है। तो इस अब ये किस तरह से दोनों अलग अलग है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो हमने Chandrayaan 3 में क्या किया है, फ्यूल कैपेबिलिटी को बढ़ा दिया है। जो फ्यूल कैरिंग कैपेबिलिटी है, ठीक है, कैपेसिटी है, इसको हमने बढ़ा दिया है इस Chandrayaan 3 mission में। साथ ही साथ जो लैडर जो लैडर है उसके जो लेग है, ठीक है, उसको बहुत स्ट्रांग बना दिए हमने ताकि वो क्रैश ना हो। साथ ही साथ उसमें बहुत ज़्यादा सेंसर लगा दिए और उसका अल्गोरिदम भी चेंज कर दिए, जिसके वजह से अभी क्या कर सकता है वो अपने जो भी शेड्यूल उसके जो स्पॉट है उसको भी चेंज कर सकता है। मतलब जहाँ पे लैंड करना है, मान लीजिए वहाँ पे कोई दिक्कत आ रही है तो उसको स्टडी करते हुए क्या कर सकता है, अपने स्पॉट को चेंज भी कर सकता है। इतनी कैपेबिलिटी आ गई है उसमें अभी Chandrayaan 3 के लैडर में। साथ ही साथ उसमें हमने नए सॉफ्टवेयर भी ऐड किए। तो इस तरह से हमने इस वीडियो के अंदर में क्या क्या देखा, मेनली हमने ये देखा कि जो लॉन्च व्हीकल है, ठीक है, लॉन्च व्हीकल है मार्क 3, उसके वर्किंग के बारे में जाना। साथ ही साथ हमने Chandrayaan 1, Chandrayaan 2 और Chandrayaan 3 mission के बारे में जाना। और हमने ये भी देखा कि चंद्रयान जो 3 है, जो Chandrayaan 3 Moon mission है, ये किस तरह से Chandrayaan 2 से अलग है, ये लैडर, रोरर, ठीक है, साथ ही साथ जो इंडियन डीप स्पेस नेटवर्क है ये किस तरह से आपस में काम करते हैं, ये भी हमने डिटेल में इस वीडियो के अंदर में जानने की कोशिश किया। Okay, so that's all for this video. Thank you, bye bye.